माननी प्रधानमंत्री मोधी जी, पूरी केबिनेट और समस्त अधिकारी, आप सब को एक आम आदमी का नमस्कार है। इतना फाइन, कभी-कभी तो गाड़ी की कीमत से ज्यादा फाइन। कई हमने कोई application आवेदन कुछ दिया, उसको handle करने में देरी हो तो उस department को फाइन लग सके। अप राधियों को पकड़ने में देरी हो तो पुलिस पे फाइन लग सके। और मोधी जी एक भी किस्सा नीरो मोधी और मेहुल चोक से या तेलगी जैसा हो जाया है। तो मोधी तेलगी इनको तो जम के फाइन लगे लेकिन जितने लोग उस system में involved हैं अब उन सब को भी जम के फाइन लगे। क्योंकि केक जब कटता है तो वो सब में बढ़ता है तो एक-दो अधिकारियों को पकड़ने से कुछ नहीं होगा पूरे के पूरे system पे कारवाई होने चाहिए। जीतेगा तो भारत और आप और हम दोनों भारत को जितवाना चाहते हैं तो हमें कुछ पावर दे देजे कि कोई भी काम करने की maximum समय सीमा क्या है ताकि लोग यह जो चक्कर लगाते रहते हैं उनको समझ में नहीं आ पाता कि maximum समय सीमा क्या है कुछ-कुछ विभाग में तो समय सीमा क्या है एक बार आप सारे डिपाट्मेंट में समय सीमा करवा दिजिये ताकि जनता अलर्ट हो सके और जनता पूछ सकेगी एक AMब तक क्योनिसान एक आप हम इमेल आइडि धेशहम उसमें होने वाले करप्शन और हर गलत बात की सी आप हमको एक टॉलफरी नंबर अनिल कपूर का जो हेलो सीन चलता था उस सीन को आप देख लिजी कि कोई एक हाट लाइन पर आप फोन लगा सकें गबाने तो कि यह जो इमेल भी नी जानता जो टौल फ्री भी नहीं जानता से घबराता है उसके लिए हर शहर में पप्रिक प्लेस पे एक बक्सा लगबा जिसमें वो आके डाल सकें, फिर मैं आपको नायक क्या निलकपूर की तरह ले जाता हूँ, जो एक चौक पे बक्से को इनाउगरेट करता है, और लोग उस बक्से को भर देते हैं, आप में पावर है, आप ये कर सकते हैं, यदि हो सके, तो एक छोटी सी लिबर्टी दे दिज कि हम बिना अपना नाम, पता और फोन, नंबर डाले भी शिकायत कर सकें, क्योंकि वो डालने के बाद ये लोग बहुत तकलिफ खड़ी करते हैं, ऐसा कहते हैं लोग, तो बिना आइडेंटिटी के यदि आप हमको कहीं कंप्लेंड करने का मौका दे सकें, तो हम और जादा करेंगे, चलिया आप प्रियरिटाइज कर लीजे, कि जो लोग नाम और आइडेंटिटी के साथ भेजेंगे, उनका आवेदन पहले हैंडल होगा और बाकी का आवेदन बाद में हैंडल होगा, लेकिन आप हमको इतनी सी पावर दे दीजे, कि पूरे भारत के 100 करोड से नस में इमानदारी भरी हो, और फिर देखिए मोदी जी इस मैच में क्या मजाता है, एक मैच खेलते हैं दो-तीन साल का, जिसमें जनता अपनी बालिंग करेगी और सिस्टम अपनी बालिंग करेंगा, और कोई भी मैच जीते, विश्वास किजिए, भारत जीत जाएगा और लीडर बन जाएगा, मैं आपका दोस्त, लेखक, मॉटिवेशनल स्पीकर, बिजनस कोच, डॉक्टर उज्वल पाटनी, भारत की करोलो जनता की और से ये छोटी सी अपील लेके, एक बार आप हमको भी एंपावर करती हैं